नमस्कार दोस्तो फिर से एक बार आपका स्वागत है हमारे चैनल सत्या सपोर्ट में और मैं हूँ रिशब दोस्तो तो आज की जो वीडियो है दोस्तो हम लोन के ऊपर आज वीडियो बना रहे हैं आपको क्योंकि हमारे काफी वियर्स ऐसे हैं जो लोन के ऊपर वीडियो चाह करते हैं दोस्तो बहुत ज्यादा आसानी से तो यदि आप लोन लेना चाहते हैं तो बने रही है वीडियो के लास्थ तक तब यहारी स्कीम को समझ पाएंगे तो आएए वीडियो को शुरू करते हैं बिनगय समय करब किए हैं की तो다고 इस प्रकार से जैसा कि अभी मैंने अपना यह जो है प्ले स्टोर ओपन कर रखा है तो इस प्रेकार से आपको अपना भी प्ले स्टोर अपने फोन में ओपन कर लेना और यहां पर आप सर्च कर लिजगा जैसा कि मेरे फोन में उपर टैब आ रहा है लोन एप इस तरीके से जब आप सर्च कर लेते हैं तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर loan app for instant personal cash loan इसको open कर लेना है अभी आपको अब जैसा कि मैं आपको इसको दिखाना चाहूंगा हाला कि मैंने इसको पहले से करके दिखा देता हूं यह जो arrow बन कर आ रहा है यहां पर आपको क्लिक कर लेना है और details खुद से ही आपको पढ़ लेनी है तो यहां पर आपको about this app personal loan app from app for loans up to one lakh in one day minimum salary देंस 12,000 तो यह जो आपका यह जो app है यह loan देने के लिए आपको salary होनी चाहिए minimum 12,000 तभी आपको यह जो app है वो loan देता है दोस्तो पच्छे सो से एक लाख रुपए तक का loan आपको मिल जाएगा इससे और इसमें आपको दोस्तो 1.5 से लेकर 1.5% से लेकर 3% तक आपको इसमें interest देना होगा ब्याद देना बाकि सारा आप पढ़ लीजेगा documents पर मैं आपको ले चलता हूं तो scroll down करते हुए दोस्तों आप नीचे आ जाएए और मैं आपको यहाँ पर देख लेता हूं तो application process to take loan from our personal loan app it's very easy to apply form our loan app online it only takes 3 minutes for step 1 of loan approval तो यह जो कह रहा है कि 3 minutes में किवल आप 3 step follow करके loan ले सकते हैं तो सबसे बहले आप अपने complete short application form on our instant loan app तो आप सबसे बहले ऐसा कीजिए अपना जो loan app है ना उसको open करके form को fill कर लीजिए वो मैं आपको अभी करके दिखा दूँगा और आपकी bank जो है ना bank की passbook की 3 last के 3 महीने की statement लगेगी दोस्तो आधार कार्ड लगेगा आपका pen कार्ड लगेगा और आपके account में आ जाएगा loan तो बहुत simple है अब हम आपको ले चलते हैं app पर कैसे app open करके आप अपने form को fill करेंगे तो यहां से मैं अपनी app को open कर लेता हू दोस्तो और यहां पर आप select कर लेते हैं language तो English language को select करके आगे बढ़ते हम यहां पर apply now पर करना है फिर यहां पर location contact ok कर दीजगा got it यहां पर allow कर दीजगा और allow allow करके फिर यहां पर आपको अपना mobile number डालना है या फिर आप Facebook से लोग इन करते हैं तो हम Facebook से यहां पर login कर लेत तो इस प्रकार से आपको जो है आज आएगा continue as Rishabh यहां पर मेरी ID से login हो गया है आप यहां पर हमें number डालने की कोई आवश्यक्ता नहीं है अब दोस्तों यहां पर देखिए इस तरीके से interface open हो जाएगा यहां पर आपको अपना mobile number डालना है यह मैंने fill कर दिया employee type आपको select करना है salary यहां इंप्लॉय तो यहां पर self employee कर लिना यह salary तो salary और यहां पर आपको अपनी current company का नाम डालना है जो भी है यहां पर मैं भर देता हूं कोजेंट e-services तो मैं यहां पर काम करता हूं कोजेंट e-services देखिए दोस्तों आ रहा है और यहां पर मैं भर देता हूं CSA customer service executive और यहां पर मैं अब यहां पर total work experience में आपको one year जो भी है आप सलेक कर ली जगा यहां पर मैं six month सलेक कर लेता हूं और monthly यहां पर आपको monthly take home salary तो यहां पर मैं 65,000 शुरुपीज लगक salary है यहां पर तो अब यहां पर है my civil score I don't have civil score तो I don't know यहां पर आपको pin code नंबर डालना है तो 243 0011 और यहां पर इस तरीके से अब done कर देते हैं do you have any execution credit card including no कर देते हैं और please select purpose तो यहां पर medical use children's school fees manage betting expenses यहां पर मैं कर लेता हूं why a gift for our family आप done कर देते हैं अब यहां पर get my decision तो जब आप यहां पर mobile number डालेंगे और यहां पर जो verify लिक कर आ रहा है जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक आपको ना OTP आ जाएगा जब OTP आप सब्मिट कर देते हैं फिर आपको यहां पर confirm करना होगा यहां पर हो जाएगा आपका जो mobile number है वह verify और मैं आपको यहां पर देखा भी देता हूं तो यहां पर देखिए आ रहा है अब देखिए हो जाएगा इस तरीके से लिखके आ रहा है प्लीज बेट तो इस तरीके से आपको भी अपना जो फॉर्म है वह फिल करना है फिलाल तो होगा ही नहीं क्यूंकि मेरी सेलरी आती नहीं है यहां पर लिखके आ गया कॉंग्रेटिजेशन और कंप्लीटिंग दा फर्स्ट स्टैप यूरा यूरा यूर इलीजलेबल फॉर क्रेडिट लिमिट ऑफ रेंज अठारा हजार तो अठारा हजार रुपए का लोन ही यह एप मुझे दे सकता है क्यूंकि मैं अठारा हजार रुपए के हिसाब से ही इ ज्यादा आशान है अगर वीडियो आपको हमारी अच्छी लगी हो तो बिलकुल लाइक कीजिएगा कमेंट करेजिएगा सर और यदि आप हमारे चैनल पर नहीं है दोस्तों तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को और इसी प्रिकार कि आपको बहुत सारी व बुडबाय फिर मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ थेंक यू